नमस्कार बच्चों, कक्षा चौथी, विषय हिंदी, कविता कविता क्रमांक चार, मैं कौन। बच्चों, हिंदी पुस्तक में से पन्ना क्रमांक तिरालीस खोल के, यानी कि तुम्हारा तैतालीस पन्ना क्रमांक खोल के, जो हमारे तीसरी कक्षा में से चौथा पाठ है, यानी कि कविता जैसे वो दिया है, वो है मैं कौन। अभी वो मैं कौन के ऊपर एक दिया है, वो क्या दिया है? पहेली पढ़ो और बताओ। अभी देखो, पहेली यानी कि क्या बच्चों? पहेली यानी कि समस्या, उलझन, इंग्लिश में उसको पजल भी बोलते हैं, ठीक है। तभी हम लोग को इस कविता में कुछ पहेलियाँ दी है, उसके जवाब हम लोग को ढूंढने का है। वो क्या है, वो पहेली का क्या उत्तर आएगा, वो हम लोग को ढूंढने का है। तो एक एक करके हम वो पहेली यानी कि जो पैराग्राफ है वो देखेंगे। पहले मैं पूरा वो पढ़ के आपको बताती हूँ, फिर हम लोग एक एक पैराग्राफ देखेंगे, ठीक है। वर्षा में या धूप में आओ सबके काम, मुझको सिर पर तानते बुझो मेरा नाम। बाहर से साधु जैसी जटाधारी काया, देह भले ही सख्त भीतर कोमल मन है पाया। सब लोगों का साथ सच्चा, पूरे घर की करता रक्षा। नाम है क्या मेरा तुम बोलो, घर आओ तब मुझको खोलो। खुली रात में पैदा होती, हरी घास पर सोती, मोती जैसे मूरत मूरत मेरी, बादल की मैं पोती। छह अक्षर का मेरा नाम, आता है खाने में काम, आधा मैं फूलों में रहता, आधा मेरा फलों का नाम। रंग बिरंगी पोशाकों वाली, फूल फूल पर उड़ने वाली, सबके मन को भाने वाली, उड़ान है उसकी बड़ी निराली। तो बच्चों, अभी हम लोगों ने ये कविता मैंने अभी आपको पढ़ के बताई है। अभी मैं इसका आपको अर्थ समझाती हूँ, यानी कि पहेली पहेली का हम लोग उत्तर देखेंगे। हमारी पहली ये है, पहेली है। जैसे कि अभी ये पिक्चर में क्या दिया है आप लोगों को, ये जो कविता है, कविता में कुछ चित्र दिया है। ये चित्र का क्या है कि आप चित्र उल्टा सुल्टा दिया है, यानी कि जैसे कि पहला पैराग्राफ हमारा यह है कि वर्षा में या धूप में आओ सबके काम, मुझको सिर पर तानते बुझो मेरा नाम। और उसके सामने जो पिक्चर दिया है, चित्र दिया है, वो कौन सा है? पत्ते का है, और वो पत्ते के ऊपर कुछ बूंदे हैं। तो उसका आंसर, उसका उत्तर वो नहीं है, वो आप लोग को बताने का है। क्यों? क्योंकि वो एक टेस्ट की तरह, मतलब एक पहचानने के लिए हम लोग को वो दिया गया है। तो जो कविता में चित्र दिए गए हैं वो ऊपर नीचे दिए गए हैं, हम लोग को वो सीधा लाइन में उसको बनाने का है, लिखने का है। तो चलो, वर्षा में या धूप में आओ सबके काम, मुझको सिर पर तानते बुझो मेरा नाम। अभी बच्चों ये क्या है?
वर्षा में क्या है? वर्षा में भी हम लोग, वर्षा यानी कि बारिश का मौसम, वर्षा में भी हम लोग उसका यूज़ करते हैं, उसको मतलब ये करते हैं, लेते हैं। धूप में भी कभी कभी वो काम आता है, वो सबके काम आता है। वो सिर के ऊपर हम लोग उसको तानते हैं और भूजो मेरा नाम, यानी कि ये कौन सी चीज़ है बच्चों? कौन सी चीज़ आप लोग को पता है? आप ज़रा सोचो, तब तक मैं आपको सेकंड पैराग्राफ पढ़ के बताती हूँ। बाहर से साधु जैसी जटाधारी काया, देह भले ही सख्त, भीतर कोमल मन है पाया। अभी इसके सामने जो है ये क्या है? एक चित्र है, एक चित्र है। वो चित्र उसका नहीं है, वो दूसरे और पहेली का है, वो आगे ऊपर नीचे हम हम लोग को दिया है। तो ये बाहर से साधु जैसे, यानी कि जो बाहर का उसका रूप है वो साधु जैसे है। साधु यानी कि योगी, आप लोगों को पता ही होगा। जटाधारी काया, जटाधारी काया, देह भले ही सख्त, भीतर कोमल मन है पाया, यानी कि भले ही जो उनका देह है, देह यानी कि शरीर, सख्त यानी कि कठोर यानी हार्ड, एकदम हार्ड, कठोर होना। देह उनका भले ही कठोर हो लेकिन भीतर यानी कि अंदर से भले ही सख्त मतलब बाहर से कितना भी कठोर होने दो, कितना भी हार्ड होने दो, लेकिन जो अंदर का जो कोमल मन है वो कौन सी चीज़ है? भीतर कोमल मन है पाया, यानी कि अंदर से वो कड़क रहता है लेकिन बाहर से बाहर से वो कड़क रहता है लेकिन वो अंदर से एकदम कोमल रहता है। तो जो पहला पहले पहेली का हमारा उत्तर है वो है छाता, फिर उसके बाद दूसरे पहेली का है नारियल। समझ में आया बच्चों? अभी हम लोग तीसरे और चौथे पैराग्राफ की ओर बढ़ेंगे। सब लोगों का सत, साथ सच्चा, पूरे घर की करता रक्षा, नाम है क्या मेरा तुम बोलो, घर आओ तब मुझको खोलो। खुली रात में पैदा होती, हरी घास पर सोती, मोती जैसी मूरत मेरी, बादल की मैं पोती। अभी देखो ये सब लोगों का साथ सच्चा। अभी कभी कभी हम लोग के, कैसे किधर बाहर जाते हैं, सब लोग घर के सब सदस्य बाहर जाते हैं और घर में कोई नहीं रहता है, तो हम लोग क्या करते हैं, घर को क्या करते हैं, पूरे घर की करता रक्षा, यानी कि अगर वो हम लोग उस वो चीज़ का हम लोग वापर करते हैं, वो चीज़ हम लोग अगर यूज़ करते हैं तो घर की हमारी रक्षा होता है। तो वो कौन सी ऐसी चीज़ है? नाम है क्या मेरा तुम बोलो, घर आओ तब मुझको खोलो, यानी कि हम लोग घर के बाहर जा जाके फिर जब वापस लौटते हैं तब भी हम लोग उसको खोल सकते हो। तो ये कौन सी चीज़ है?
घर को हम क्या करते हैं जब सब बाहर जाते हैं, ये भी मैं आपको बताती हूँ। अभी चौथा है, खुली रात में पैदा होती, हरी घास पर सोती, मोती जैसी मूरत मेरी बादल की मैं पोती। यानी कि अभी देखो सुबह सुबह आप लोग गाँव में अगर रहते हो, गाँव में जाते हो, गार्डन में, खेतों में जाते हो, तो जो हरी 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 घास है, वो घास पे तुम लोग कभी कभी क्या देखते हो? गार्डन में जाओगे या फिर सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए या फिर एक्सरसाइज के लिए पार्क में जाते हो तो जो ग्रीन पत्ते रहते हैं, जो हरी पत्ती रहती है तो उस पर क्या रहता है? तो हमारे थर्ड पैराग्राफ का आंसर है ताला। यानी कि वो क्या करता है, घर की रक्षा करता है। हम लोग किधर बाहर जाएँगे तो घर को लॉक करके जाते हैं ना, और फिर आने के बाद उसको खोलते हैं तो हमारा थर्ड का उत्तर है ताला। और फिर वो जो खुली रात में पैदा होती, हरी घास पर सोती, मोती जैसे मूरत मेरी बादल की मैं पोती। यानी कि वो खुली रात में क्या करती है, वो पैदा होती है, फिर हरी घास पर वो क्या करती है, वो आराम करती है, वो सोती है। मोती जैसी मूरत मेरी बादल की मैं पोती, यानी कि उसने क्या बोला है कि वो उसकी मूरत जो है वो मोती जैसी है और वो बादल की पोती है। तो यही यह चित्र किसका है बच्चों? ओस। यानी कि ये क्या है? ओस है। उसके बाद है, छह अक्षर का मेरा नाम, आता हूँ खाने में काम, आधा में फूलों में रहता, आधा मेरा फलों का नाम। यानी कि अभी देखो ये क्या है, इसका क्या है, छह अक्षर यानी कि क्या इसका नाम फलों में भी आता है और फूलों में भी आता है और वो खाने की चीज़ है, तो वो क्या आ सकता है बताओ बच्चों, वो क्या आ सकता है? वो है गुलाब जामुन। आपको आगे उसका चित्र दिखाया जाएगा। गुलाब जामुन, गुलाब यानी कि फूल का नाम और जामुन यानी कि फल का नाम, तो ये छह अक्षर का नाम आता है। रंग बिरंगी पोशाकों वाली, फूल फूल पर उड़ने वाली, सबके मन को भाने वाली, उड़ान है उसकी बड़ी निराली। फूलों पे कौन बैठता है बच्चों? कौन बैठता है? तितली बैठती है ना फूल पे, एक फूल से दूसरे फूल पे बैठती है, फिर वो उड़ती है, उसका अलग अलग पोशाक रहता है, रंग बिरंगी वो रहती है। तो ये रहे हमारे गुलाब जामुन, छह अक्षर वाला जो उसका नाम है वो खाने के काम आता है। आधा उसका फलों का नाम और आधा फूलों का नाम है। यह यह है गुलाब जामुन। और फिर जो रंग बिरंगी फूलों पे बैठती, देखो ये चित्र में कैसे वो तितली फूलों के ऊपर बैठी है और वो रंग बिरंगी है, ऐसे ही ये तितली हमारा उसका इसका उत्तर है। लास्ट जो पैराग्राफ है इसका हमारा उत्तर है तितली। तो समझ में आया ना बच्चों? धन्यवाद।